The entire Granolah arc. अब Granolah Arc चालू होता है the Moro arc के बाद, जिसमें एंड्रॉइड सेवन थ्री का हेड बच जाता है और वो हेड का पीस उसके ओरिजिनल ओनर लेके चले जाते हैं अर्थ से। और जो एंड्रॉइड सेवन थ्री है उसका डेटा कॉपी करके वो दूसरे ओजी यूनिट में डाल रहे हैं ताकि से वो सारी कैपेबिलिटी ले लें और इस पूरे यूनिवर्स में कब्जा कर लें। और ये काफी बुरी खबर है, बट घुसपैठिया जो दोबारा सेवन थ्री को स्टील करने आ गया और वो घुसपैठिया और कोई नहीं Granolah है और उसके साथ उसका एआई कंपेनियन है जिसका नाम ओटमील है और ये दोनों मिलके ओजी सेवन थ्री को चुराने की कोशिश कर रहे हैं। एंड Granolah एंड ओटमील आराम से सारे soldiers and other OG model को हरा के सेवन थ्री के पास पहुंच जाते हैं जो कि रिजेनरेट हो रहा था टैंक में एंड वो उसको इजीली चुरा लेते हैं। After this we see a quick flashback जहाँ पे फ्रीजा की फोर्स थी एंड स्पेशली सायन की, जो कॉन्क्वरर कर रहे थे एक प्लेनेट को और उस प्लेनेट पे सभी लोग Granolah जैसे दिख रहे थे। और इससे पहले हम कुछ जानते Granolah जाग जाता है और तभी ओटमील एंड Granolah फ्रीजा से रिवेंज लेने की बात कर रहे थे, बट उनको नहीं पता था कि फ्रीजा रिवाइव हो चुका है टूर्नामेंट ऑफ पावर में। Meanwhile on Beerus planet Goku Whis की मदद कर रहा था ओरेकल फिश को मेडिसिन देने में, क्योंकि ओरेकल फिश को इंसोमेनिया था। ओरेकल फिश को दवाई देने के बाद गोकू एंड विस वापस से ट्रेनिंग करने लगते हैं ताकि गोकू अल्ट्रा इंस्टेंट को अच्छे से मास्टर कर ले। And after fight with Moro, Goku जब चाहे तब अपने विल से अल्ट्रा इंस्टेंट फॉर्म में आ सकता है, लेकिन विस गोकू को याद दिलाता है कि उसका फाइनल गोल ये नहीं है। और विस ये भी बोलता है कि मेरा कंट्रोल अल्ट्रा इंस्टेंट पर ज़्यादा है मीरस से, और अगर हम ग्रैंड प्रीस्ट की बात करें तो उनका अल्ट्रा इंस्टेंट ज़्यादा एक्यूरेट है मेरे अल्ट्रा इंस्टेंट से। और उन दोनों को देखते हुए बीरस वेजिटा से पूछता है क्या तुम अल्ट्रा इंस्टेंट को मास्टर नहीं करना चाहते? तो वेजिटा इसका जवाब देता है कि ये मुझे सूट नहीं करती। और तभी बीरस बोलता है कि वैसे भी ये इकलौती टेक्निक नहीं है जो गॉड यूज करते हैं, ये एंजल्स की स्पेशलिटी है। और वैसे भी तुम्हें क्या लगता है कि हम गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन दिन भर अपने दिमाग और दिल को शांत रखते हैं? तभी वेजिटा बोलता है क्या तुम मुझे वो टेक्निक सिखा सकते हो? तो बीरस मना कर देता है और बोलता है कि लोगों को ट्रेन करना मेरा काम नहीं है और वैसे भी मैं अभी एक्सरसाइज करने जा रहा हूँ, तो अगर तुम्हें कुछ भी दिखता है तो तुम उसको चुरा सकते हो। बैक टू Granolah, तो उसने ओजी सेवन थ्री को हीटर्स नाम के ग्रुप को दे दिया, जिसके चलते हुए उसको एक अच्छा रिवॉर्ड मिलता है। तभी Granolah पूछता है हीटर्स के ग्रुप के लीडर एलेक से कि आखिरकार तुम इस डाटा का क्या करोगे? तो इसका एलेक जवाब देता है कि मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है एक आर्मी खड़ी करने में, और वैसे भी मैं पैसों में ज़्यादा वैल्यू देखता हूँ और तुम हमेशा उससे कम्बैटेंट्स एंड इंफॉर्मेशन ले सकते हो जो कि पूरे यूनिवर्स को कंट्रोल करती है। एंड तभी एलेक Granolah को बोलता है कि यूनिवर्स का बैलेंस शिफ्ट होने वाला है क्योंकि फ्रीजा वापस से जिंदा हो चुका है। तो Granolah एलेक से डिमांड करता है फ्रीजा की लोकेशन के लिए, लेकिन एलेक मना कर देता है और वो ये बोलता है कि तुम अभी फ्रीजा से रिवेंज मत लो क्योंकि अभी तुम उससे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो। और तभी Granolah फिर से एलेक के तरफ बढ़ता है एंड बोलता है कि मुझे फ्रीजा की लोकेशन दे दो, लेकिन तभी गैस आता है और Granolah को नॉक डाउन कर देता है। और तभी एलिक बोलता है, गैस तुम शांत हो जाओ। एंड फिर वो Granolah से कहता है कि जब सही टाइम आएगा तब तुम और मैं मिलके फ्रीजा को इकट्ठा मिलके ख़त्म कर देंगे, लेकिन जब तक के लिए तुम्हें इंतज़ार करना होगा। तो एलिक की ये बात सुन के Granolah एग्री कर देता है एंड वो वहाँ से चला जाता है। Then heater का एक मेंबर ऑयल पूछता है एलिक से कि आखिरकार तुमने Granolah के सामने फ्रीजा की बात क्यों छेड़ी? तो जिसका रिप्लाई देते हुए एलिक कहता है कि पहले के टाइम के हिसाब से बहुत ज़्यादा ताकतवर हो चुका है और वो हमारे लिए मुश्किल खड़ी कर सकता है अगर वो गैस से ज़्यादा ताकतवर हो गया तो। लेकिन हीटर्स के बाकी के मेंबर्स ये सोचते हैं कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, बट एलिक एक बिजनेसमैन है तो उसका बिजनेस माइंड चलता है, तो इसलिए उसने सारे चीज़ों को पहले से ही समझ लिया था। और वैसे भी मेरे पास एक ऐसा प्लान है जिसमें फ्रीजा Granolah को मार देगा, लेकिन जब तक के लिए उन्हें रुकना पड़ेगा ताकि से वो सारा का सारा डाटा ले लें ओ जी सेवन थ्री से। एंड उसको जूनो की भी एग्जैक्ट लोकेशन चाहिए थी। जूनो यूनिवर्स सेवन का सबसे ज़्यादा इंटेल रखने वाला ब्रोकर है। So back to Granolah. Granolah जा रहा होता है अपने प्लेनेट सीरियल पे, बट बीच रास्ते में उस पे एक गून्स एंड उसका एक पुराना साथी सोचिरो अटैक कर देते हैं। बट Granolah को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती उनको हराने में और वो उनको इजीली हरा देता है अपनी स्नैपिंग एबिलिटी से, और जिसमें उसका सबसे ज़्यादा साथ देती है सेरुलियन राइट I. और इस फाइट के दौरान Granolah अपना एक शॉट मिस कर देता है और इसके चलते उसको ये पता लग जाता है कि अभी सही टाइम नहीं है फ्रीजा को हराने का, मैं अभी भी वीक हूँ। So back on Beerus planet, Oracle Fish सोते हुए बड़बड़ाती है कि the strongest warrior for universe जल्दी आएगा। सो Granolah वापस अपने प्लेनेट सीरियल पे आ जाता है एंड Granolah के प्लेनेट सीरियल पे एक्चुअली में टिगेरियंस रह रहे थे उस टाइम से जब जब सारे के सारे सीरियलियंस मर जाते हैं। सो सीरियल प्लेनेट एक्चुअली में होमलैंड है टिगेरियंस का, क्योंकि उन्होंने अपना रियल प्लेनेट खो दिया था और उनको ये प्लेनेट एलेक ने दिया था। बट Granolah उनके साथ नहीं रहता क्योंकि ये सिविलाइजेशन उनके लिए बनी थी, ना कि उसके लिए। और वैसे भी वो ये भूलना नहीं चाहता था कि सायन ने उसके लोगों एंड उसके प्लेनेट के साथ क्या हाल किया था। Back on Beerus planet, god of destruction Vegeta से पूछता है सायन डिस्ट्रक्टिव पास्ट के बारे में, बट वेजिटा पूछता है कि आखिरकार इसका क्या कनेक्शन है हिस्ट्री एंड न्यू टेक्निक में। बीरस इसका जवाब देता है बहुत कुछ, और तभी बीरस अपना एक प्लेनेट उड़ा देता है। बट जो एक्सप्लोजन था वो एक नॉर्मल की ब्लास्ट से ज़्यादा था। तो वेजिटा पूछता है कि आखिरकार वो टेक्निक क्या थी, तो बीरस बोलता है कि ये तो सिर्फ एक झलक थी उसकी टेक्निक की। तो वेजिटा बोलता है कि आखिरकार इसको यूज कैसे करते हैं। तभी बीरस वेजिटा को जोर से जमीन पे पटक देता है और वो बोलता है कि जब तक तुम अपने मन में डाउट लेके चलोगे तब तक तुम ये पावर हासिल नहीं कर पाओगे। तुम्हें अपने क्राइम को साइड में रखना पड़ेगा और कोई भी गिल्ट महसूस नहीं करना होगा।
और ये बोलते ही बीरस वेजिटा को साइड में फेंक देता है एंड फाइनली वो उसको सच बता देता है कि जिस पर्सन ने फ्रीजा को सजेस्ट किया था सायन एंड प्लेनेट वेजिटा को ख़त्म करने का, वो और कोई नहीं, मैं ही था। और ये सुन के Vegeta super Saiyan blue evolution में कन्वर्ट हो जाता है एंड वो बीरस के साथ फाइट करने लगता है। बट बीरस वेजिटा को आराम से हरा देता है और साथ में ये भी कहता है, जो पास में हुआ था उससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है वेजिटा, और अगर तुम उसको नहीं भूलोगे तो तुम कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे। इतना बोलते ही बीरस वेजिटा का हाथ पकड़ता है एंड वो डिस्ट्रक्शन यूज करता है, जिसको हम हकाई के नाम से भी जानते हैं। एंड वो हकाई वेजिटा के आर्मर पर यूज करता है एंड बीरस ये मेंशन करता है कि वो हमेशा अपने माइंड में डिस्ट्रक्शन ही सोचता है, तो इसके चक्कर में मेरी कोई लिमिट नहीं है, क्योंकि सृजन से पहले विनाश आता है। बैक ऑन हीटर बेस उनको फाइनली जूनो की लोकेशन मिल गई थी ओजी सेवन थ्री के मदद से। बट वो ये भी देखता है कि सारे प्रिजनर छूट गए थे गैलेक्टिक पेट्रोल प्रिजन से। एलिक पूछता है कि आखिरकार ये हुआ कैसे, तो उसको जानने को मिलता है मोरो के बारे में एंड सबसे इम्पॉर्टेंट ड्रैगन बॉल्स के बारे में। और अब उसको ये भी पता है कि कैसे ड्रैगन बॉल से विश मांगते हैं और किसने ड्रैगन बॉल बनाई है। बट गैस एलिक को एक और सरप्राइज वाली बात बताता है कि नमेकियन प्लेनेट सीरियल पर रहते हैं विथ सरेलियंस। बट गैस एलिक को एक और सरप्राइज वाली बात जिसमें यह पता चलता है कि Granolah एक्चुअली में एक नमेकियन के साथ रह रहा है जिसका नाम मोनाइटो है। Granolah बताता है मोनाइटो को फ्रीजा के रिवाइवल के बारे में कि उसे फ्रीजा को मारना है, बट मोनाइटो मना कर देता है और बोलता है कि तुम्हारे पास इतनी ताकत नहीं है कि तुम फ्रीजा को हरा पाओगे। तो तभी Granolah ड्रैगन बॉल की तरफ देखता है और ये देख के मोनाइटो बोलता है कि ड्रैगन बॉल रिवेंज के लिए नहीं बनी है। एंड मोनाइटो ये भी कहता है कि जैसे कि मैं एक लौता बच्चा हूँ अपनी स्पीसीज में, तो अगर मैं मर जाऊँ तो मेरे साथ मेरी ड्रैगन बॉल खत्म हो जाएगी। तो इन दोनों के बाद मोनाइटो सोने चले जाता है और Granolah न्यूज़ चैनल देखने लगता है। बट अनफॉर्चुनेटली वो ये देखता है कि किसी ने मिसिंग ड्रैगन बॉल फाउंड कर ली है और ये देखने के बाद Granolah वो ड्रैगन बॉल चुरा लेता है एंड Granolah तुरंत ही इंटरनल ड्रैगन टोरोबो को समन कर देता है। और उसको समन करने के बाद Granolah ड्रैगन से ये विश मांगता है कि उसको पूरे यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर बना दो। टोरोबो Granolah की विश क्लैरिफाइज करता है कि तुम्हें इस पूरी यूनिवर्स का स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर बनना है, तो इसका आंसर Granolah देता है हाँ मुझे बनना है। तो टोरोबो बोलता है कि मैं तुम्हें सबसे ताकतवर तो बना सकता हूँ, लेकिन सिर्फ उतना ताकतवर जितना तुम्हारा अभी पोटेंशियल है। अगर तुम एक सर्टेन कंडीशन को एग्री कर लोगे तो तुम जरूर इस पूरी यूनिवर्स के सबसे ताकतवर वॉरियर बन जाओगे। तो बिना हिचकिचाए Granolah हाँ कर देता है। Back on Beerus planet Vegeta destruction सीखने का ट्राई कर रहा था, बट वो बार बार फेल हो रहा था। बीरस ये बोलता है कि तुम्हें अपने टारगेट को कम्प्लीटली इरेज करना होगा, यानी उसका एग्जिस्टेंस मिटाना होगा।
किसी चीज़ को शून्य में बदलना होगा। ये एडवाइस देता है बीरस वेजिटा को। और वहीं पर गोकू विस के साथ अपनी ट्रेनिंग जारी रख रहा था और वो साथ ही साथ में एक्साइटेड था कि वो या वेजिटा में से कौन सबसे ताकतवर होगा इस पूरे यूनिवर्स में, जहां विस कहता है कि हो सकता है कि तुम दोनों में से कोई भी ना हो और ये सुनकर गोकू चौंक जाता है। So back on cereal planet Granolah के बाल बढ़ जाते हैं, जिसमें वो एक बड़ा सा बोल्डर उठाता है और उसको पूरी तरह से नष्ट कर देता है और ये ब्लास्ट मोनाइटो को सुनाई देता है और वो उस साउंड की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ता है और वो Granolah को बोलता है कि अब न्यू एनिमी आएंगे, जिसका रिप्लाई देते हुए Granolah बोलता है कि मैं आसानी से किसी भी एनिमी को हरा सकता हूँ क्योंकि मैं अब पूरे यूनिवर्स का सबसे ज़्यादा ताकतवर वॉरियर हूँ। बट मोनाइटो चिल्लाते हुए बोलता है कि तुम आज तो सबसे ताकतवर हो, बट आने वाला कल किसने देखा है। बट Granolah उसको इग्नोर कर देता है और वो फ्रीजा की प्रेजेंस को सर्च करने लगता है। बट मोनाइटो उसको रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो वहां से चला जाता है एलिक के पास फ्रीजा की लोकेशन लेने। वो पहुंच जाता है हीटर के बेस में एंड वो डिमांड करता है एलिक से फ्रीजा की लोकेशन देने के लिए। एंड तभी माकी एंड ऑयल उसकी तरफ बढ़ते हैं एंड वो इजीली माकी एंड ऑयल को डिफीट कर देता है एंड एलिक गैस को इन्वॉल्व होने से मना कर देता है और एलिक ये बोलता है कि हमें पता है कि तुम ताकतवर हो गए हो, लेकिन कैसे? तो वो जवाब देता है कि ड्रैगन बॉल की मदद से। तो इसके बदले एलिक उसको फ्रीजा की लोकेशन दे देता है, बट वो ये कहता है कि मुझे एग्जैक्ट लोकेशन तो नहीं पता, बट जल्द ही पता लग जाएगी। तो Granolah बोलता है कि अच्छा होगा कि तुम जल्दी ढूंढ लो उसकी लोकेशन, क्योंकि मैंने अपने बचे हुए 150 साल सेक्रीफाइस कर दिए हैं इस पावर के लिए और अब उसके पास सिर्फ तीन साल बचे हैं। सो Granolah के जाने के बाद एलिक अपना प्लान बताता है कि हमें फ्रीजा की आर्मी के ऊपर कब्जा करना है, ना कि उनको ख़त्म करना है। तो मेरा प्लान कामयाब होने के लिए Granolah को मरना होगा और मैं उस मारने के लिए साइंस का यूज़ करूंगा। Back on Beerus planet Whis explain करता है गोकू को कि एंजल्स अपना अल्ट्रा इंस्टिंक्ट पूरे टाइम यूज़ कर सकते हैं, बट गोकू तुम्हें अल्ट्रा इंस्टिंक्ट यूज़ करने के लिए ट्रांसफॉर्म होना पड़ता है। तो जो तुम्हारा गोल है वो यही है कि तुम्हें अपना अल्ट्रा इंस्टिंक्ट नेचुरली यूज़ करना आना चाहिए अपने बेस फॉर्म में। मीनवाइल Granolah अपने प्लेनेट पे वापस आ जाता है एंड हीटर्स जाने लगते हैं जूनो की तरफ, लेकिन एलिक एंड गैस रुक जाते हैं। तभी गैस बोलता है कि काश मैं Granolah से लड़ पाता, बट एलिक बोलता है कि अभी वो वक्त नहीं आया और गैस तुम एक लौते ऐसे हीटर हो जो फ्रीजा को सरपास कर सकते हो। So in Beerus planet Goku and Vegeta अपनी टेक्निक को और अच्छे से सीख रहे थे, लेकिन तभी बुल्मा का कॉल आता है विस के पास और वो ये बोलती है कि माकी एंड ऑयल आए हैं अर्थ पर गोकू एंड वेजिटा से मिलने, क्योंकि ये चाहते हैं कि गोकू एंड वेजिटा एक विलेन से फाइट कर लें उनके खातिर। लेकिन इस पे विश्वास करना थोड़ा मुश्किल है, बट ये बोल रहे हैं कि वो विलन सबसे ताकतवर है इस यूनिवर्स का। और वैसे भी गोकू एंड वेजिटा चाहते हैं कि वो यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर वाला टाइटल हासिल करे। और लगे हाथ बीरस भी उनकी कॉन्वर्जेशन में जुड़ जाता है एंड बीरस वेजिटा को एक इयरिंग दे देता है, क्योंकि वो इयरिंग उनकी निशानी है जो डिस्ट्रक्शन यूज कर सकते हैं। एंड विस गोकू को एक की सिंबल दे देता है, जिसको देख के बीरस थोड़ा सा चिढ़ जाता है। लेकिन इस दौरान अर्थ पे माकी एंड ऑयल ने ड्रैगन रेडार बुल्मा के घर से चुरा लिया था। Then thirty minute later Goku and Vegeta earth पे आ जाते हैं और वो माकी एंड ऑयल के साथ प्लेनेट सीरियल की ओर बढ़ने लगते हैं। लेकिन माकी Granolah को बोलती है कि गोकू एंड वेजिटा फ्रीजा के फोर्स के असेसियन है, वो सायन है। तो यानी कि माकी एंड ऑयल जो भी कुछ कर रहे हैं वो उनके प्लान का हिस्सा है। तभी Granolah हवा में उड़ता है और अपने पुराने घरों की तरफ देखता है और बोलता है कि आखिरकार वो टाइम आ ही गया जब मैं अपना बदला लूंगा उन सायन से। 18 दिन बाद Goku and Vegeta planet Cereal पर आ जाते हैं। तभी माकी एंड ऑयल पीछे ही रुक जाते हैं और उनको बता देते हैं कि तुम्हें Granolah उस डायरेक्शन में मिलेगा। बट गोकू एंड वेजिटा थोड़ा शक करने लगते हैं, बट इससे पहले वो कुछ बोलते या सोचते उन पे अटैक हो जाता है। Granolah उन दोनों को स्नाइप कर रहा था दूर से एंड वो दोनों अटैक को अवॉइड कर पा रहे थे, बट वो ये ट्रैक नहीं कर पा रहे थे कि आखिरकार ये अटैक आ कहाँ से रहे हैं। तभी एक गोकू के नेक के एक वाइटल स्पॉट पर ब्लास्ट हो जाता है और गोकू सीधा जमीन पे जाके गिरता है और इसके चक्कर में उन्हें एक सेंजू बीम यूज करनी पड़ती है। तभी वेजिटा बोलता है कि गोकू से कि तुम्हें अल्ट्रा इंस्टेंट पे रिलाई होना बंद करना पड़ेगा अगर तुम्हें उसको मास्टर नहीं किया है तो। सो गोकू सुपर सायन में बदल जाता है एंड फाइनली उसको Granolah की लोकेशन मिल जाती है। तभी गोकू उस डायरेक्शन में की ब्लास्ट फेंकता है, बट Granolah उसको इजीली डॉज कर लेता है। एंड ये देखकर गोकू बोलता है कि Granolah मेरे इंस्टेंट ट्रांसमिशन से भी तेज है। एंड Granolah खुद को इंट्रोड्यूस करता है कि मैं लास्ट सीरियलियन हूँ, बट उन दोनों ने कभी नहीं सुना था इनके बारे में। वेजिटा पूछता है Granolah से कि तुम्हारा मोटिव क्या है, तो Granolah इसका जवाब नहीं देता है एंड वो सीधा अटैक करने लगता है। एंड गोकू एंड वेजिटा दोनों के दोनों उस अटैक को डॉज कर लेते हैं। तभी वेजिटा बोलता है गोकू से कि तुम पहले जाओ उससे लड़ने, क्योंकि सबसे पहले तुम नॉक हुए थे। So Goku versus Granolah begins. So Goku transform हो जाता है सुपर सैन गॉड में एंड वो अल्ट्रा इंस्टेंट को वापस से यूज करने लगता है। सो बेसिकली जितना ताकतवर फॉर्म होगा उतने अच्छे से गोकू अल्ट्रा इंस्टेंट यूज कर पाएगा। एंड गोकू उसके सारे अटैक को डॉज कर लेता है फिर से, बट वो सिर्फ एक डिस्ट्रैक्शन था। तभी गोकू को एक अटैक कनेक्ट होता है एंड वो अटैक बहुत लाइट था, बट स्टिल गोकू वापस से गिर जाता है। एंड Granolah को पता चल गया था कि अल्ट्रा इंस्टेंट कैसे काम करता है। एंड ये टेक्निक भी गोकू के वाइटल पॉइंट्स को नहीं छुपा सकती उसकी राइट I की वजह से। एंड Granolah को ये भी पता था कि गोकू अपनी असली पावर नहीं दिखा रहा है, तो वो उसको बोलता है कि क्यों ना तुम अपनी फुल पावर यूज करो एंड मेरे पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि मुझे फ्रीजा को भी मारना है। एंड ये सुन के गोकू थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि विलेन तो तुम थे, तो ये सब चल क्या रहा है। और इससे पहले गोकू कुछ बोलता Granolah पावर अप हो जाता है एंड जो गोकू कन्वर्ट हो जाता है सुपर सैन ब्लू में और वो सुपर सैन ब्लू के ऊपर अल्ट्रा इंस्टेंट यूज करने लगता है। बट समहाउ Granolah कामयाब हो जाता है गोकू के वाइटल स्पॉट पे अटैक करने में। तभी Granolah बोलता है कि तेज अटैक एंड तेज डिफेंस मेरी राइट I को बीट नहीं कर सकते। बट गोकू उसकी बात को मानने से मना कर देता है और बोलता है कि मैं अभी अल्ट्रा इंस्टेंट को अच्छे से यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि मेरी ट्रेनिंग अधूरी है। Granolah गोकू से बोलता है कि तुम कोई भी एक्सक्यूजेस मत दो और वैसे भी मैं साइंस की लाइन को यहीं ख़त्म करने वाला हूँ। और तभी वो एक अटैक यूज़ करता है जो मोरो के अटैक जैसा था एंड गोकू एंड टाइम पे वहाँ से निकल जाता है। एंड वेजिटा फिगर कर लेता है कि Granolah एक लौता सर्वाइवर है अपने रेस का, जिसका मैंने नाम काफ़ी टाइम पहले सुना था और उनके मिटने का कारण हम सैयन थे। एंड ये जानने के बाद गोकू एंड वेजिटा समझ जाते हैं कि माकी एंड ऑयल उनको फंसा रहे थे। तो गोकू बोलता है वेजिटा से क्यों ना हम ट्राई करें Granolah को समझाने का, बट वेजिटा कहता है कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है, तो इससे बढ़िया पहले हम उसको हराते हैं फिर कन्विंस करते हैं। So Goku use his ultra instinct form and वो दोबारा Granolah से लड़ता है, बट इस बार Granolah उसका वाइटल पॉइंट नहीं ढूंढ पा रहा होता है। एंड ये बैटल वन साइडेड चल रही थी। Granolah गोकू को टच भी नहीं कर पा रहा होता है और गोकू के सारे अटैक पिछले अटैक से ज़्यादा ताकतवर होते जा रहे थे। एंड तभी गोकू ट्राई करता है बात करने की और बोलता है कि it's over, but इसका रिप्लाई Granolah देता है कि मैंने कभी कहा ही नहीं कि मैं हार गया और वैसे भी तुम अभी तक मेरे क्लोन से लड़ रहे थे। गोकू के वाइटल स्पॉट पे अटैक कर देता है एंड उसको वापस जमीन पे गिरा देता है। तो अब वेजिटा उतर जाता है बैटल फील्ड में एंड वो Granolah से बात करने की कोशिश करता है, बट Granolah वेजिटा की भी नहीं सुनता। सो वेजिटा ट्रांसफॉर्म हो जाता है सुपर सैयन ब्लू इवोल्यूशन में और तभी वो दोनों फाइट करने लगते हैं, बट Granolah वेजिटा से बहुत ज़्यादा ताकतवर था एंड इवन Granolah का डिस्ट्रक्शन वेजिटा के डिस्ट्रक्शन से ज़्यादा ताकतवर था।
एंड वो इम्प्रेस भी होता है वेजिटा के पावर से, बट उसका स्ट्रगल जो है वो पॉइंटलेस है, क्योंकि वो कितना भी ताकतवर हो जाए Granolah ही इस यूनिवर्स का सबसे ताकतवर वॉरियर रहेगा। और इस बात पर वेजिटा एग्री कर लेता है, but right now he sure he will win. और इस फाइट के बाद वेजिटा और ताकतवर हो जाता है और वेजिटा को ये फाइट करते हुए बहुत मज़ा आ रहा था एंड वाइटल पॉइंट पे हिट खाने के बाद भी वो हंस रहा था। और तभी वेजिटा का ऑरा पर्पल कलर में बदलने लगता है एंड वेजिटा रिवील करता है अपना new transformation and according to Vegeta उसकी उसकी पावर असीम थी, बोले तो अनबाउंड थी। और वेजिटा के न्यू फॉर्म ने उन दोनों की पावर लेवल के गैप को फिल कर दिया था और Granolah फ्रस्ट्रेट होने लगा था। एंड वेजिटा ये बोलता है कि भले ही कैकेरॉट के पास माइंड हो बट मेरे पास ईगो है। In fact go ahead and call this ultra ego. And Granolah ये बिलीव नहीं कर पा रहा था कि तुम जैसे सैयन इतना ताकतवर कैसे हो सकते हो। एंड वेजिटा ये बोलता है कि फ्रीजा ने हम सैयन पर भी बहुत बुरे काम किए हैं, बट Granolah इन बातों पे बिलीव नहीं करता है। एंड इन दोनों की फाइट चलती रहती है एंड ओटमेल कोशिश करती है Granolah से बात करने के लिए, बट वो उसको दूर फेंक देता है और वो ये सोचता है कि वो अभी सबसे ज़्यादा ताकतवर है तो उसे कोई सपोर्ट की ज़रूरत नहीं। और इसी के साथ इन दोनों की फाइट चालू रहती है। एंड वेजिटा इतना ज़्यादा डैमेज ले चुका था तो अब उसको कुछ अटैक डॉज करने पड़ रहे थे, क्योंकि वो अपना कॉन्शियसनेस लूज कर रहा था कॉम्बैट के बीच में। कुछ टाइम बाद वेजिटा अप, अपने बेस फॉर्म में आ जाता है एंड अल्ट्रा ईगो फॉर्म चला जाता है। और जैसे ही लगता है कि वेजिटा मरने वाला होता है, गोकू बीच में आ जाता है एंड Granolah को नॉक कर देता है। गोकू बोलता है कि मैं यहाँ से देख लूंगा, बट वेजिटा गोकू को एक लात मारता है और ये बोलता है कि मेरे पास बचाने के लिए नहीं है, तो मैं एग्री नहीं करूंगा तुम्हारे साथ लड़ने में। एंड तभी गोकू पूछता है तुम अपनी लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकते हो, तो इसका रिप्लाई देते हुए वेजिटा कहता है कि मैं मरना ज़्यादा पसंद करूंगा तुम्हारे साथ लड़ने से अच्छा। तभी Granolah वेजिटा को ऑफ गार्ड पकड़ने की कोशिश करता है, बट गोकू उसको बचा ले और ये देखकर Granolah शॉक हो जाता है कि आखिरकार तुम इतनी जल्दी कैसे रिएक्ट कर सकते हो। तो गोकू बोलता है कि मुझे पता चल गया कि आखिरकार तुम कैसे वाइटल पॉइंट को टारगेट करते हो और अब ये चीज़ मेरे पे काम नहीं करेगी। और तभी Granolah गोकू के वाइटल स्पॉट पे अटैक करता है, बट ये अटैक काम नहीं करता जैसे पहले किया था। और गोकू एक्सप्लेन करता है कि मैं तुम्हारे अटैक को डॉज नहीं कर सकता, बट अगर मैं अपनी बॉडी हल्की सी भी हिला दूं तो तुम्हारा हिट वहां नहीं पड़ेगा जहां तुम चाहते हो। एंड Granolah ये बोलता है कि ये डिफेंसिव टेक्निक मेरे सामने काम नहीं करेगी। एंड गोकू एग्री भी करता है। आफ्टर शॉर्ट फाइट गोकू वापस से अपने बेस फॉर्म में आ जाता है। वेजिटा गोकू के पास आके कहता है कि I am tagging in and वो गोकू से बड़े आराम से बोलता है कि ये काम मुझे अकेले ही करने दो। और इसका रिप्लाई देते हुए गोकू बोलता है बट तुम ट्राई करना कि तुम मरो ना। एंड वेजिटा पूछता है Granolah से, तुम्हारी लाइफ में रिवेंज लेने के अलावा और कुछ है? बट Granolah इसका कोई जवाब नहीं देता। तभी वो वापस से अल्ट्रा ईगो में कन्वर्ट हो जाता है एंड और वो वापस से लड़ने लगते हैं और उनकी फाइट उनको एक बगल की सिटी में ले जाती है। एंड Granolah वेजिटा से बोलता है कि प्लीज यहाँ पे मत लड़ो। और ये सुन के वेजिटा बोलता है ओ मुझे लगा कि तुम किसी भी चीज की कदर नहीं करते हो। और इसका एडवांटेज वेजिटा लेता है बट Granolah उसको फिर भी जमीन पे लिटा देता है और वेजिटा के फेस के जस्ट सामने अटैक कर देता है एंड वेजिटा नॉक डाउन हो जाता है। एंड Granolah भी पूरा एग्जॉस्टेड हो जाता है और तभी उसके बगल से एक कांच टूटता है और वो देखता है कि एक माँ अपने बच्चे को लेके बहुत घबराई हुई थी और ये देखकर उसको अपनी माँ की याद आ जाती है। हम सायन के लिए नफरत रखना सही है बट मैं तुम्हें चेतावनी देता हूँ कि तुम हमें मिटा के वापस से हिस्ट्री को रिपीट कर रहे हो। और वैसे भी सेरेलियंस कभी सायन को पसंद करते ही नहीं थे। एंड ये सुनने के बाद Granolah गुस्से में कहता है कि सायन ने सब कुछ छीन लिया हमसे और मैं ये कभी नहीं भूल सकता। एंड तभी Granolah अपनी बची हुई पावर से एक और अटैक करता है वेजिटा की तरफ। एंड वेजिटा माफी मांगता है BEERUS से कि जो वो पावर है गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन की वो मेरे से ऊपर है। And he accept his fate. And आ रही होती है मोनाइटो के साथ। Granolah का अटेंशन मोनाइटो पे चला जाता है और एंड तभी गोकू Granolah का अटैक रोक देता है, जिससे वेजिटा एंड Granolah दोनों मरने से बच जाते हैं। जैसे ही मोनाइटो शिप से उतरता है, गोकू एंड वेजिटा शॉक हो जाते हैं कि इस प्लेनेट पर भी नमेकियन है। एंड Granolah गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है कि मेरा रिवेंज में टांग मत अड़ाओ। बट मोनाइटो बोलता है कि Granolah मैंने तुमसे झूठ बोला था और एक सायन है जो वेंजेंस अर्न नहीं करता। The one who save us 40 years ago.
Bardock, जहां पे हमें फाइनली मालूम पड़ जाता है कि 40 साल पहले क्या हुआ था। सारे सेंट्स ने सर्वेलियस प्लेनेट पे हमला कर दिया था, जहां पे वो सर्वेलियंस एंड नमेकियंस को तबाह कर देते हैं, जिसमें बारडॉक होता है जिसने Granolah की मॉम एंड Granolah को ढूंढा होता है, जहां पे अदर सेंट्स उस प्लेनेट को छोड़ के चले जाते हैं, बट बारडॉक रुकता है और वो बोलता है कि मैं ढूंढता हूं कि अगर वहां पे कोई और सर्वाइवर बचा है कि नहीं, जहां पे उसे मोनाइतो मिलता है एंड वो Granolah एंड Granolah की मॉम को मोनाइतो के हवाले कर देता है एंड वो बोलता है कि कोशिश करना कि तुम फ्रीजा के रेडार से दूर रहो। बट बारडॉक के जाने से पहले मोनाइतो पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है जहाँ पे वो बोलता है बारडॉक। जहाँ पे मोनाइतो गोकू को देख के कहता है कि तुम बहुत ज़्यादा सिमिलर लगते हो बारडॉक से, जहाँ पे वेजिटा रिवील करता है कि बारडॉक गोकू का बाप है। जहाँ पे Granolah को समझ में नहीं आता है, इनमें पूछता है कि अगर बारडॉक ने हमें बचा लिया था तो मेरी मॉम कैसे मरी। जहाँ पे हमें मालूम पड़ता है कि बारडॉक बहुत ज़्यादा टाइम तक सर्वेलेंस प्लेनेट पर रुका होता है एंड मोनाइतो उसको हील करता है। जहाँ पे बारडॉक देखता है कि हीट और सर्वेलेंस प्लेनेट पे आ चुके हैं। जहाँ पे बारडॉक सुनता है कि एलेक बात कर रहा होता है इस प्लेनेट को बेचने के बारे में एंड वो ये बताता है कि हम लोग फ्रीजा के गुलाम हैं। इन्हीं सारी बातचीत के बीच में Granolah एकदम से जग जाता है एंड वो बोलता है सेन। जब मोनाइतो कहता है Granolah की शांत रहो, बट बहुत देर हो जाती है क्योंकि हीटर सुन लेते हैं। जहां पे बारडॉक एकदम से प्लान बनाता है कि वो दिखावा करता है कि वो उन दोनों सर्वाइवर को मार देगा। जहां पे एलेक बोलता है कि जल्दी करो, मुझे और भी काम है। जहां पे बारडॉक एलेक से बोलता है कि नमेकिन्स के बाद बहुत ही अजीब तरीके की पावर होती है, मारने से पहले हमें इन लोगों को चेक कर लेना चाहिए, बट एलेक सुनता नहीं है एंड वो डायरेक्ट लेजर बीम Granolah की मॉम पे शूट कर देता है। एंड एलेक बारडॉक से बोलता है कि इन दोनों को भी तुम जल्दी फिनिश कर दो, बट बारडॉक किसी की सुनता नहीं है एंड वो एलेक पे ही हमला कर देता है ताकि वो तीनों लोग वहां से भाग पाए। जहां पे एलेक जान जाता है कि उन तीनों ने हमारी बात को सुन लिया होगा तो उन तीनों को खत्म करना जरूरी है। यहाँ गैस कहता है कि मैं इन तीनों को संभाल लूंगा एंड वो उन तीनों को मारने के लिए चला जाता है। बैक टू the present, जहाँ पे गैस एलेक से अपने पास्ट के बारे में बात कर रहा होता है, जिसमें वो कहता है कि जो मेरे साथ पास्ट में हुआ था अब वो कभी नहीं हुआ, क्योंकि मैं अपने पास्ट से अब बहुत ज़्यादा ताकतवर हो चुका हूँ। जहाँ पे माँ की गैस के पास पहुंचती है वो बोलती है कि गोकू एंड वेजिटा ने फाइट करना बंद कर दी है। जहाँ पे एलेक कहता है कि मुझे अब ड्रैगन बॉल को खुद ही ढूंढना होगा। Back to the battle field, जहाँ पे Granolah को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था एंड वो खिसिया रहा होता है कि एंड वो समझ नहीं पा रहा होता है कि हमें एक सेन ने बचाया, बट वो सेन मेरी मॉम को नहीं बचा पाया एंड जिसने मेरी मॉम को मारा था वो और कोई नहीं एलेक था एंड मैं उस बंदे के लिए कितने सालों से काम कर रहा हूँ। जहाँ पे वो मोनाइतो में बहुत गुस्सा करता है कि तुमने ये मुझे पहले क्यों नहीं बताया। जहाँ पे मोनाइतो कहता है कि ये मेरे पे सिर्फ एक ऐसा ही तरीका था ताकि तुम बच पाओ। जहाँ पे वेजिटा मोनाइतो से पूछता है कि बारडॉक ने गैस को हरा दिया था। जहाँ पे मोनाइतो उसका रिप्लाई करता है हाँ, बट वेजिटा इस चीज़ को सुन के बहुत ज़्यादा हैरान होता है क्योंकि उसको लगता है कि बारडॉक बहुत ही ज़्यादा लो क्लास सेन है। बट मोनाइतो उससे पहले कुछ एक्सप्लेन कर पाता, बट एकदम से स्काई डार्क होता है और होता जाता है। एलेक ने अपनी विश मांग ली है एंड तभी एकदम से एक बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट ऑरा दिखाई देता है, जहाँ पे माकी एंड नॉयल रिप्रेजेंट करते हैं the older version of Gas, जहाँ पे गैस बन चुका है the strongest warrior in the universe. And Gas बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए सब पे अटैक कर देता है, जहाँ पे गैस अपनी की से कोई भी वेपन्स को क्रिएट कर सकता है। जहाँ पे गैस बहुत ज़्यादा खुश होता है कि मैं फाइनली Granolah को मार सकता हूँ। बट गैस एक चीज़ को नोटिस करता है कि गोकू बारडॉक का बेटा है एंड वो अपने माइंड को चेंज करता है एंड वो गोकू की तरफ बढ़ता है एंड वो गोकू को मारने ही जा रहा होता है, but Monaito freeze Granolah and Granolah पीछे से हमला कर देता है गैस के ऊपर, जिससे उसकी अटेंशन गैस की तरफ खिंच जाती है। उसके बाद मोनाइतो गोकू को फ्रीज कर देता है एंड उसको हील करना चालू कर देता है। एंड मुनाई तो गोकू से एक रिक्वेस्ट बोलता है कि प्लीज सेव Granolah. यहाँ पे गोकू रिप्लाई करता है sure I do what I can. जहाँ पे Granolah एंड गैस लड़ रहे होते हैं एंड Granolah गैस से पूछता है कि तुम लोगों ने मुझे जीने क्यों दिया। जहाँ पे गैस रिप्लाई करता है कि हमें तो बहुत सालों तक पता ही नहीं था कि मुनाई तो एंड Granolah सर्वाइव कर चुके हैं। तभी हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि Granolah अब बन चुका एक बाउंटी हंटर, जहां पे एलेक Granolah को देख के ही समझ जाता है कि मोनाई तो उसके पास्ट के बारे में बिल्कुल भी नहीं बताया है। वो इस चीज़ का एडवांटेज लेता है एंड Granolah को अपने ग्रुप में शामिल कर लेता है। बट मोनाई तो इस, इस डिसीजन से बहुत ज़्यादा रिग्रेट करता है। वो अपने आप से इतनी नफरत करता है कि वो कहता है कि I don't even live up to being a Namekian, क्योंकि वो गोकू की एनर्जी को बिल्कुल भी रिस्टोर नहीं कर पा रहा। बट गोकू को एकदम से याद आता है कि उन पे एक सेंसु बीन बची हुई है। बट वेजिटा बोलता है कि हाँ मेरे पे सेंसु बीन थी, बट वो मेरे आर्मर के अंदर थी जो मैंने उखाड़ के फेंक दिया था। एंड तभी Granolah हार जाता है गैस से। बट उस टाइम तक गोकू इतना हील हो चुका था कि वो बैटल फील्ड में उतर पाए दोबारा। एंड गोकू वेजिटा से बोलता है कि तुरंत उस सेंसु बीन को ढूंढो और उसको खा लो। जहाँ पे वेजिटा गोकू से बोलता है कि मरना मत। एंड तभी गोकू सुपर सैयन ब्लू में टर्न होता है एंड गैस से फाइट करने चला जाता है। बट क्लियरली ये साबित हो रहा था कि गैस गोकू से ज्यादा ताकतवर है। एंड तभी वेजिटा को सेंजू बीन मिल जाती है, बट सेंजू बीन वेजिटा खुद नहीं खाता है एंड वो Granolah को दे देता है। वो ये कहता है कि तुम्हारे और गैस के बीच में जो भी है अनबन तुम उसको सुलझा सकते हो, इसको खा लो। एंड Granolah उस सेंजू बीन को खा के अपनी पावर को रिस्टोर कर लेता है एंड वो गैस से लड़ने तुरंत पहुंच जाता है। बट वो अपने ए आई ओटमील को पहन लेता है एंड फिर से हमें Granolah वर्सेस गैस देखने को मिलता है। बट it's time Granolah इतना कमजोर नहीं था गैस से। इनफैक्ट Granolah थोड़ा सा डोमिनेट कर रहा था गैस को। बट Granolah के पास अपर हैंड इसलिए था क्योंकि गैस से वही पावर यूज कर रहा था जो उसने विश से पहले थी। जहाँ पे माकी एक्सप्लेन करती है कि ऐसा नहीं है कि गैस अपनी नई पावर को यूज नहीं करता, वो करना नहीं चाह रहा है अपनी न्यू पावर को यूज। बट गैस रियलाइज कर देता है कि Granolah थोड़ा सा ज़्यादा ताकतवर है उसकी पावर से, तो वो अपनी न्यू पावर्स का यूज़ करने लग जाता है एंड न्यू पावर यूज़ करते ही Granolah बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। एंड तभी Granolah ये समझ जाता है कि मेरे और गैस के बीच में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। यहाँ पे गैस वो सारी टेक्निक यूज़ कर सकता है जो Granolah कर सकता है, but better. And Gas and Granolah के बीच में इंस्टेंट ट्रांसमिशन की फाइट चालू हो जाती है, जहां पे वेजिटा ये चीज़ नोटिस करता है कि Granolah के पास स्लाइटली ज़्यादा बेटर है यूजिंग इंस्टेंट ट्रांसमिशन, तो शायद वो ये फाइट जीत सकता है। बट जैसे जैसे फाइट Granolah एंड गैस की बढ़ती जाती है, गैस कीप अप करता जाता है Granolah से एंड वो समझ जाता है कि वो जब तक फाइट चलेगी तब तक वो Granolah को टेक डाउन कर लेगा। एंड तभी Granolah अपना फाइनल मूव्स को यूज करता है, वो अपने क्लोन्स को यूज करता है ताकि वो एक डिस्ट्रैक्शन पैदा कर पाए गैस के बीच में, बट एंड वो अपनी मेन बॉडी को डायरेक्ट कांटेक्ट में ला पाए गैस के साथ। बट इस चीज़ में एक दिक्कत थी क्योंकि जितना भी डैमेज Granolah के क्लोन्स लेंगे वो सारा डैमेज Granolah को फील होगा। एंड ये सब देखने के बाद मोनाई तो तुरंत Granolah के पास जाता है एंड उसको हील करता है।
जहाँ पे Granolah मोनाइतो को मना कर देता है कि ये फाइट अभी खत्म नहीं हुई है, बट जब तक एलेक गैस के सर पे हुआ ताज हटा देता है एंड वो ताज गैस की पावर को होल्ड बैक करके रखता है ताकि गैस अपने सारे इमोशंस को लूज ना कर पाए। एंड माकी एलेक से कहती है कि अगर तुम उस चीज़ को हटा दोगे तो गैस अपने सारे सेंस को लूज कर देगा। बट एलेक कहता है कि gas can handle it and तभी गैस एकदम से बड़ा होने लगता है एंड वो बैटल फील्ड में उतरता है एंड बिल्कुल बिना कोई सोचे हमला करने लगता है Granolah के ऊपर। एंड Granolah ये रियलाइज करता है कि गैस अब बहुत ज़्यादा ताकतवर हो चुका है अपने पुराने वाले वर्जन से भी, बट गैस के पास कोई भी सेंस नहीं है तो वो किसी पे भी हमला करने लगता है। बट तभी गोकू उनकी मदद करने के लिए आ जाता है, बट जैसे ही गैस गोकू को देखता है वो पीछे हट जाता है एंड उसको एकदम से फ्लैशबैक दिखा देता है जब वो गैस बारडॉक से लड़ रहा होता है। एंड जैसे ही गैस को ये रियलाइज होता है वो अपने नॉर्मल फॉर्म में वापस आ जाता है एंड गैस अपने सारे सेंसेस पे कंट्रोल कर लेता है एंड तभी वो बन जाता है यूनिवर्स स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर। एंड तभी गैस वेजिटा एंड गोकू को फ्रीज कर देता है, बट एकदम से Granolah पीछे से हमला करने के लिए आता है एंड वो इसको इंस्टेंट ट्रांसमिशन से ऊपर भेज देता है, जहाँ पे Granolah एकदम से भड़कता है एंड वो अपना स्नाइपर राइफल वाली पावर को यूज करने जा रहा होता है, बट एकदम से गैस ट्रांसपोर्ट होता है एंड वो उसके हाथ पे किक मारता है एंड उस किक के इम्पैक्ट से Granolah के दोनों हाथ टूट जाते हैं, जहाँ पे गैस उसकी आई को तबाह कर देता है एंड एलेक पीछे से गोली मार देता है Granolah. एंड ये सब देख के गोकू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, बट ये देखने के बाद भी गोकू कुछ भी नहीं कर सकता। जहाँ पे वेजिटा गोकू की मदद करता है, वेजिटा अपनी सारी एनर्जी गोकू के अंदर ट्रांसफर कर देता है ताकि गोकू एक बार और बैटलफील्ड में उतर पाए। एंड तभी गोकू सुपर सैयन ट्रांसफॉर्म होता है एंड वो गैस की तरफ हमला करने के लिए बढ़ता है, बट एकदम से गोकू अपनी एनर्जी को लूज कर रहा होता है, बट एकदम से गोकू काम हो जाता है। जहाँ पे गोकू गैस को बोलता है कि मेरे पे कोई भी रीजन नहीं है तुमसे लड़ने के लिए, सो प्लीज कि तुम यहाँ से चले जाओ। गैस बहुत ज़्यादा शॉक होता है और वो कहता है कि तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि Granolah मर चुका है। जहाँ पे गोकू गैस को रिप्लाई करता है कि मुझे काम रहना होगा ताकि मेरा स्पेशल मूव वर्क कर पाए। जहाँ पे एलेक्स गैस को बोलता है कि हम इन लोगों को जिंदा नहीं रख सकते एंड तभी गैस गोकू पे हमला कर देता है। वो बस मजाक कर रहा होता है गोकू के साथ, जहाँ पे गैस ऐसे अटैक यूज कर रहा होता है जिस अटैक से गोकू मरेगा नहीं। एंड गैस वो इसलिए कर रहा होता है ताकि वो फायर देख पाए जो उसने बारडॉक के अंदर देखी थी, बट गैस को वो फायर दिखती नहीं है गोकू के अंदर। जहाँ पे गैस गोकू से सच पूछता है कि सच में तुम बारडॉक के ही बेटे हो। जहाँ पे गोकू गैस को रिप्लाई करता है कि जब मैं बहुत छोटा था तब मैं अपनी सारी मेमोरी को भूल चुका था। जहाँ पे गैस समझ जाता है एंड वो कहता है कि मुझे उस बंदे से लड़ना बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो अपने बारे में खुद ही नहीं जानता। जहाँ पे गैस गोकू को सिर्फ मार रहा होता है, जहाँ पे गैस गोकू को ऐसी जगह पे भेज देता है जहाँ पे गैस एंड गोकू दोनों देखते हैं कि मोनाइतो Granolah को हील कर रहा होता है। गैस तुरंत अपना मन बनाता है एंड वो तुरंत मोनाइतो को मारने जा रहा होता है, बट तभी गोकू गैस को पकड़ लेता है एंड वो एक दूसरे प्लेनेट पे अपने आप को एंड उसको ट्रांसफर कर देता है। Then गोकू गैस को एक चैलेंज देता है कि वो ये देखना चाहता है कि तुम मुझे पकड़ सकते हो अपने इंस्टेंट ट्रांसमिशन से। एंड तभी गोकू अपने आप को गैलेक्टिक पेट्रोल प्रिजन के अंदर पाता है एंड गैस भी वहीं होता है। जहाँ पे गोकू गैस से पूछता है कि तुम सच में एलेक को फॉलो करते हो, जहाँ पे गोकू बोलता है कि मेरा खुद का भाई मुझे मारने के पीछे पड़ा हुआ तो, तो तुम थोड़ा केयरफुल रहना। बट गैस गोकू की बात पे ध्यान नहीं देता है एंड वो अपना टेलीपोर्टेशन चालू रखता है। एंड दोनों अपना टेलीपोर्टेशन कर रहे होते हैं बट एकदम से गोकू अपने आप को ऐसी जगह पे टेलीपोर्ट कर देता है जहां पे वो विस को देखता है। एंड विस को देखने के बाद तुरंत ही गोकू उसी प्लेनेट पे रिवर्स ऑर्डर पे जा रहा होता है ताकि वो सर्वेलियंस प्लेनेट पे दोबारा पहुंच पाए, उस प्लेनेट पे जहां पे Granolah and Monaito and Vegeta है। बट गैस को बहुत दिक्कत आ रही होती है अब वापस रिवर्स ऑर्डर में टेलीपोर्ट करने में, क्योंकि वो गोकू को सेंस ही नहीं कर पा रहा है कि गोकू किस प्लेनेट पे है। एंड गैस विस को पूछता है कि प्लेनेट सीरियल किस तरफ है एंड विस गैस को बताता है कि वो इस तरफ है। एंड ये देखने के बाद गैस फुल स्पीड से प्लेनेट सीरियल की तरफ बढ़ने लगता है। So back on planet Cereal, जहाँ पे हीटर्स को मालूम पड़ जाता है कि हम लोग अकेले मिलके तो गोकू एंड वेजिटा को हराने से रहे, तो वो लोग पीछे हट जाते हैं। एंड तभी गोकू कम्युनिकेशन डिवाइस का यूज करता है एंड विस के साथ कम्युनिकेट करता है एंड वो पूछता है कि गैस कहाँ है। तब विस बताता है कि गैस प्लेनेट सीरियल की तरफ बढ़ चुका है एंड वो अराउंड 20 मिनट के अंदर सीरियल प्लेनेट के पास पहुंच जाएगा। एंड विस बताता है गोकू कि तुम्हें अपना कोई मोनाइतो बार्डॉक का स्काउटर देता है, जिसमें वो लोग पाते हैं कि स्काउटर में एक ऑडियो सेव है एंड ओटमील की मदद से वो उस ऑडियो को सुन पाते हैं। एंड वो वॉइस होती है बार्डॉक की, जिसमें बार्डॉक कह रहा होता है ग्रोनस एंड मोनाइतो से कि तुम्हें किसी भी हालत में बचना ही होगा। बट ये चीज़ को सुनते ही गोकू के दिमाग में एक ट्रिगरिंग होती है एंड उस ट्रिगरिंग के चक्कर में गोकू अपनी सारी मेमोरी वापस आ जाती है। एंड तभी पास्ट में हमें दिखाई जाती है गैस वर्सेस बार्डॉक की फाइट, जिसमें मालूम पड़ रहा था कि बार्डॉक ज़्यादा ताकतवर है गैस से, बट गैस कोई भी डैमेज नहीं ले रहा था बार्डॉक से। जब फिर मोनाइतो बार्डॉक से कहता है कि तुम यहाँ से भाग जाओ, जो होना है वो होके ही रहेगा। बट बार्डॉक इस चीज़ पे ध्यान नहीं देता एंड वो दोनों अपनी फाइट को कंटिन्यू रखते हैं। एंड तभी गैस अपनी थोड़ी बहुत ट्रू पावर को निकालता है, जहां पे वो सेम अपने सेंस को खो देता है। एंड तभी मोनाइतो ड्रैगन बॉल्स को कलेक्ट कर लेता है एंड वो ड्रैगन बॉल से विश मांगता है कि वो बार्डॉक को एक दूसरे प्लेनेट पे टेलीपोर्ट कर दे, बट बार्डॉक रिफ्यूज कर देता है किसी भी और प्लेनेट पे टेलीपोर्ट होने की। एंड तभी मोनाइतो पूछता है बार्डॉक से कि बार्डॉक को ऐसा क्या चाहिए, एंड बार्डॉक रिप्लाई करता है कि वो चाहता है कि मेरा बेटा मुझसे भी ज़्यादा ताकतवर हो जाए आगे जाके। अब एक गैस बार्डॉक की टेल को पकड़ता है एंड वो उसको इधर से उधर मारने लगता है एंड एकदम से बार्डॉक की टेल वहां से निकल जाती है एंड गैस बार्डॉक को मारने जा रहा होता है एंड वो एक स्पीयर थ्रो करता है, बट वो स्पीयर मोनाइतो अपने कंधे के ऊपर ले लेता है एंड बार्डॉक को बचा लेता है। एंड ये सीन को देखने के बाद गैस को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है एंड वो अपनी फुल पावर को अनलीश कर देता है एंड वो मोनाइतो को नॉकआउट कर देता है एंड वो बार्डॉक की तरफ बढ़ता है। बट बार्डॉक उसको पीछे धकेल देता है, बट बार्डॉक ये रियलाइज करता है कि गैस पुराने से बेटर कर रहा है एंड तभी बार्डॉक अपनी लिमिट को भी ब्रेक कर देता है एंड वो गैस को डिफीट कर देता है। इस चीज को देख के एलेक थोड़ा डिसअपॉइंट होता है गैस से। तभी एलेक अपनी राइफल निकालता है एंड वो बार्डॉक को मारता है, बट वो अपना निशाना चूक देता है और वो गोली उसके डायरेक्ट कंधे पर जाके लगती है एंड वो इस चीज अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाता है एंड वो दोनों वहां से भाग जाते हैं, क्योंकि एलेक रियलाइज कर लेता है कि फ्रीजा इस प्लेनेट पे आने वाला है। एंड तभी मोनाइतो बोलता है कि you won the battle, back to the present. And Goku को पूरी मेमोरी अपनी वापस आ जाती है एंड तभी गोकू वेजिटा से बोलता है कि मुझे फाइनली समझ में आ चुका है कि सैंड प्राइड क्या होता है। जहाँ पे वेजिटा खुद बोलता है कि मैं भी एक टाइम के लिए भूल गया था कि सैंड प्राइड का मतलब क्या होता है। जहाँ पे प्राइड का सिर्फ एक ही मतलब है कि अपनी पावर के ऊपर पूरा भरोसा रखना। एंड मोनाई तो तभी गोकू एंड वेजिटा से बोलता है कि मैं तुम दोनों को हील कर देता हूँ। मोनाई तो गोकू एंड वेजिटा को एक नए कपड़े भी दे देता है, जो कि कपड़े किसी और के नहीं बार्डॉक के होते हैं। बट गोकू एंड वेजिटा कहते हैं कि हमें ये कपड़े नहीं चाहिए, हमें अपनी नॉर्मल आउटफिट ही दे दो। एंड तभी गैस सीरियल प्लेनेट पे वापस आ जाता है एंड तभी गोकू एंड वेजिटा बाहर आते हैं एंड वो कहते हैं कि हम दोनों साथ मिलकर लड़ेंगे। एंड तभी वो दोनों पावर बूस्ट करने लगते हैं, जहां पे वेजिटा एक्टिवेट करता है ultra ego and Goku activate करता है ultra instinct and the fight begins, जहां पे वो दोनों ही गैस से लड़ रहे होते हैं और ये अभी तक की सबसे बेस्ट फाइट है पूरे ड्रैगन बॉल सीरीज के मांगा की। एंड वो लोग दोनों हकाई यूज करते हैं ताकि वो गैस को थोड़ा बहुत पुश कर पाए, बट गैस मैनेज करता है उस हकाई को बैकवर्ड पुश करने में। एंड वेजिटा गोकू को बोल देता है कि तुम इस हकाई को हैंडल करो ताकि मैं गैस से one on one direct fight लड़ पाऊं। एंड गोकू सफल रहता है उस हकाई को डिफ्लेक्ट करने में, वो तुरंत वेजिटा की हेल्प करने के लिए पहुंच जाता है। बट गोकू एकदम से देखता है कि वेजिटा अपने पुराने वाले से भी बेटर कर रहा है, वो गैस को डैमेज देने में सफल हो रहा है। एंड गैस एंड वेजिटा की फाइट कंटिन्यू रहती है, जहां पे दोनों एक दूसरे को मुक्के मार रहे होते हैं, बट गैस टेक डाउन कर लेता है वेजिटा को। जहां पे वो समझ जाता है कि अल्ट्रा ईगो को हराना आसान है, तुम्हें बस अपने एक ही अटैक में उस इंसान को ही मार देना है। ये चीज देख के गोकू तुरंत ही उन दोनों की मदद करने आ रहा होता है, बट एकदम से वेजिटा एकदम दार मुक्का मारता है गैस के पेट में, जहां पे वो गैस को शुक्रिया करता है इतनी सारी पावर देने के लिए। वेजिटा गोकू को बोलता है कि पीछे रहो, जहां पे वेजिटा का अल्ट्रा ईगो इवॉल्व हो रहा था और भी ज्यादा ताकतवर होता जा रहा था। बट गोकू के साथ हमें अल्ट्रा इंस्टिंक्ट में कोई भी उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा था, वो उसी टाइप में रहता है। तभी वेजिटा उसको बोलता है कि तुम्हें फिगर आउट करना होगा तुरंत कि तुम्हारा अल्ट्रा इंस्टिंक्ट की ट्रू पोटेंशियल क्या है, तब तक मैं गैस से लड़ता हूँ। एंड तभी गोकू मेडिटेट करना चालू कर लेता है ताकि वो अपनी अल्ट्रा इंस्टिंक्ट की ट्रू पोटेंशियल के बारे में पता लगा पाए। And Gas and Vegeta fight करना चालू कर देते हैं, बट इस बार लग रहा होता है कि गैस वेजिटा को लिटरली इस बार टेक डाउन कर लेता है। एंड तभी गैस वेजिटा को छोड़ के गोकू की तरफ बढ़ रहा होता है, बट एकदम से वेजिटा उठता है एंड वो गैस की तरफ बढ़ता है, बट जब तक वेजिटा गैस के ऊपर कोई हिट को लैंड कर पाता, वेजिटा नॉकआउट हो जाता। एंड ये सिर्फ चीज को देख के गैस उस टेक्निक का मजाक उड़ाता है एंड वो उसको अपना फिनिशिंग ब्लो मारने जा रहा होता है, बट गोकू वेजिटा के ऊपर एक बैरियर चढ़ा देता है ताकि वो फिनिशिंग ब्लो ना दे पाए एंड वो वेजिटा को टेलीपोर्ट कर देता है अपने पास ताकि वो वहां से बच पाए। एंड तभी गैस गोकू को टारगेट करता है एंड वो अटैक करता है, बट गोकू को बैरियर इतना ताकतवर होता है कि उसको खरोच भी नहीं आती है गैस के अटैक से। एंड तभी गोकू खुश होता है एंड वो कहता है कि मैंने फाइनली समझ गया है कि मेरे ट्रू अल्ट्रा इंस्टिंक्ट की पोटेंशियल क्या है। एंड तभी गोकू अल्ट्रा इंस्टिंक्ट में बदलता है एंड जैसी गोकू को देखता है, गोकू का फेस लिटरली रिमाइंड कर रहा होता है बारडॉक से। एंड तभी गैस एंड गोकू अपनी फाइट चालू कर देते हैं। एंड इस बार तो साफ मालूम पड़ रहा था कि गोकू वाकई में जीत रहा है गैस से। एंड गोकू ये रियलाइज करता है कि मैं जस्ट बेयरली स्ट्रांग हुआ हूँ गैस से, तो मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, मुझे इस चीज़ को जल्दी ख़त्म करना होगा। एंड गैस मल्टीपल वेपन्स को यूज़ कर रहा होता है ताकि वो गोकू को हरा पाए और इवन दो डिस्ट्रैक्ट कर पाए, बट कोई भी उसका अटैक काम नहीं कर रहा होता है। एंड तभी गोकू एक पावरफुल किक लैंड करता है गैस के ऊपर एंड when gas को थोड़ा नॉकआउट कर देता है। बट एलेक उसके ऊपर चिल्लाता है, जहां पे एलेक गैस को बताता है कि मैंने ये पावर ड्रैगन बॉल से इसलिए मांगी थी ताकि तुम फ्रीजा को मार पाओ। सेंस तो सिर्फ उसके बीच में आ रहे हैं, जहां पे गोकू एलेक से बोलता है कि तुम गैस को फोर्स मत करो ताकि वो मुझसे लड़े, कि हम लोग आगे जाके भी कभी फ्यूचर में लड़ सकते हैं। बट एलेक कहता है there is no future. And तभी गैस एकदम से इनॉर्मस पावर निकालता है जिसमें गैस एक बीस्ट टाइप का दिख रहा होता है एंड गोकू इस चीज को देख के चौंक जाता है, जहाँ पे गैस गोकू को मारने के लिए बढ़ता है एंड क्लियरली इस बार दिख रहा होता है कि गैस ज्यादा ताकतवर हो चुका है गोकू से। जहाँ पे गोकू को रियलाइज हो चुका था कि मैं गैस को नहीं हरा पाऊंगा, बट स्टिल गोकू कंटिन्यू रखता है गैस को हराने की, की कोशिश में। बट एकदम से एक फायर आती है जो दोनों के बीच से निकल जाती है, गोकू एंड गैस के बीच से, एंड वो, वो अटैक किसी और का नहीं Granolah का होता है। एंड तभी Granolah गोकू को बोलता है कि तुम पे जितनी भी स्ट्रेंथ है वो मेरे पे लैंड कर दो। एंड गोकू ये सुनते ही अग्री कर देता है। एंड तभी Granolah गोकू से बोलता है, है कि मैं अपनी राइफल को चार्ज कर रहा हूँ, बट जब तक तुम गैस को डिस्ट्रैक्ट करो। एंड गोकू इस चीज में हाँ कर देता है। एंड गोकू गैस को डिस्ट्रैक्ट कर रहा होता है उससे लड़ते वक्त, बट ऐसा कोई फायदा नहीं था क्योंकि गैस इमीडिएटली गोकू को टेक डाउन कर देता है एंड वो Granolah की तरफ बढ़ता है, बट गोकू एक बैरियर चढ़ा देता है Granolah के ऊपर। एंड तभी वेजिटा पीछे से आता है एंड वो एक हेडबट देता है गैस को। वो कहता है कि तुम्हें जल्दी करना होगा। तभी ऑयल एंड माकी कहते हैं कि हमें गैस की मदद करनी होगी, बट एलेक बट वो अभी फायर नहीं कर सकता। एंड तभी गोकू उठता है और वो अपने अल्ट्रा इंस्टिंक्ट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाता है एंड वो अपना एक जायंट बीस्ट ऑरा निकालता है एंड वो गैस को हवा में फेंक देता है। बट एक दिक्कत थी, Granolah को शूट नहीं कर पा रहा होता है क्योंकि उसकी आई थोड़ी सी ब्लरली हो रही थी, बट जिसमें ओटमील उसको मदद करता है एंड तभी Granolah फायर कर देता है एंड उस फायर अटैक से गैस हार जाता है। जहाँ पे Granolah बोलता है कि मैंने गैस को इसलिए नहीं मारा क्योंकि मुझे कोई भी रिवेंज नहीं चाहिए हीटर से। जहाँ पे Granolah बोलता है कि कुछ दिनों तक गैस बेहोश ही रहेगा एंड वो गोकू एंड वेजिटा से अपोलोजाइज करता है कि मैंने तुम्हारे साथ ये सब किया, बट बोलने के बाद तुरंत ही Granolah जमीन पे गिर जाता है, जहाँ पे वो अपने तीन लाइफ स्पेन को भी स्पेंड कर देता है उस फाइनल ब्लास्ट के लिए, जहाँ पे Granolah के पास बहुत ही ज़्यादा कम टाइम रह गया है। एंड तभी मोनाइतो Granolah को हील करने के लिए बढ़ रहा होता है एंड तभी मोनाइतो Granolah को उसकी फुल स्ट्रेंथ पे हील कर देता है एंड वो गोकू एंड वेजिटा को भी हील कर देता है। बट वो एकदम से रियलाइज करता है कि मेरी पावर का ज़्यादा यूज़ करने के चक्कर में मैं और भी बेटर हो गया हूँ अपनी हीलिंग पावर को यूज़ करने में। तभी एलेक ट्राई करता है कि मैं इस सीरियस प्लेनेट को छोड़ के चला जाऊंगा। तभी एक ब्लास्ट निकल के आता है और वो डायरेक्ट मोनाइतो के बीच से निकल जाता है एंड हमें पता लगता है कि वो ब्लास्ट किसी और ने नहीं, गैस नहीं किया होता है। गैस अपने ultra ego and ultra instinct में ट्रांसफॉर्म होते हैं एंड वो तुरंत गैस की तरफ बढ़ जाते हैं। बट गैस को कोई भी दिक्कत नहीं आती है, गैस उन दोनों को कहीं और फेंक देता है और उन चीज़ को करने में गैस को कोई भी दिक्कत नहीं आती है। बट गोकू मैनेज कर देता है कि वो गैस की हाथ को तोड़ने में, बट गैस को कोई फील ही नहीं होता है। एंड इस चीज़ को देख के एलेक बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा होता है, जहाँ पे एलेक कहता है कि गैस जब तक मरेगा नहीं तब तक तब तक सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रहेगा। एंड इस चीज़ को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उसने अपनी पूरी लाइफ स्पैन को गंवा दिया है। ऑयल एंड मार्क की ये चीज़ सुन के बिल्कुल शॉक रह जाते हैं और गैस भी इस चीज़ को हरा हैरान हो जाता है। एंड वो कहता है गैस से कि तुम्हें अपना कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, इन सबको मार दो। बट तभी फ्रीजा आता है सीरियल प्लेनेट पे। तभी सारे लोग शॉक हो जाते हैं फ्रीजा को वहां पे देख के। एंड तभी फ्रीजा बिना कोई सेकंड वेस्ट करे हुए गैस को एक ही हिट में मार देता है। फ्रीजा एलेक से पूछता है कि तुमने मुझे यहाँ पे क्यों समन किया? जहाँ जब एलेक बोलता है कि बस मैंने आपको ऐसे ही बुला लिया था, मुझे कोई बिजनेस नहीं था, बट मैं आपसे बस पूछ रहा था कि आपका हालचाल कैसे चल रहा है। एंड तभी फ्रीजा बोलता है कि मुझे सब कुछ मालूम है, तुमने मुझे इसलिए समन किया है ताकि गैस मुझे मार पाए एंड तुमने ड्रैगन बॉल से विश मांगी थी ताकि गैस इस पूरे यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर बन पाए। वो ये बोलता है कि मुझे तुम्हारे प्लान के बारे में चालीस साल पहले ही पता था, मैंने तो तुम्हें सब अपने बेनिफिट के लिए अपने पास रखा हुआ था। यहाँ फ्रीजा बताता है कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो मुझे मालूम नहीं है, इवन दो मुझे ये भी मालूम है कि तुम सारे हीटर में सबसे कमज़ोर हो। एंड तभी फ्रीजा एलेक को मार देता है। तभी गोकू पूछता है कि फ्रीजा इतना ज़्यादा ताकतवर कैसे हो गया? वेजिटा बोलता है कि गैस इस पूरे यूनिवर्स में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट था, तुम कैसे मैनेज कर लिया उसको मारने में? जहाँ फ्रीजा उसको रिप्लाई करता है, ओह वो इस यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर होगा, मैं किसी और ही यूनिवर्स में किसी और ही डायमेंशन में था, जिसे मैं एक स्पिरिट रूम ढूंढ लेता हूँ और मैं वहाँ पे दस साल से ट्रेनिंग कर रहा हूँ। एंड वो तभी ब्लैक फ्रीजा फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होता है। एंड तभी गोकू एंड वेजिटा अपने ultra ego and true ultra instinct form में ट्रांसफॉर्म होते हैं, बट तुरंत फ्रीजा उन दोनों को सिंगल हैंडेडली नॉकआउट कर देता है। एंड फ्रीजा डिसाइड करता है कि मैं अभी तुम दोनों को नहीं मारूंगा। एंड तभी फ्रीजा सीरियस प्लेनेट को छोड़ के चला जाता है एंड माकी एंड ऑयल उसको ज्वाइन कर लेते हैं। तभी गोकू एंड वेजिटा मुनाइतो की तरफ बढ़ते हैं एंड वो देखते हैं कि मुनाइतो मर रहा है, बट तभी विज सीरियल प्लेनेट में आ जाता है एंड वो मुनाइतो को बचा लेता है। एंड तभी विज गोकू एंड वेजिटा को बोलता है कि तुम्हें बीरस के प्लेनेट में आना होगा, बीरस नूडल बनाना है। बट तभी गोकू Granolah से पूछता है कि क्या तुम हमें ज्वाइन करना चाहते हो, बट Granolah कहता है कि अभी नहीं, मुझे सीरियल प्लेनेट को कम्प्लीटली फिक्स करना होगा, तो इसके लिए मुझे ड्रैगन बॉल को ढूंढना होगा। एंड तभी Goku and Vegeta and Whis Beerus planet की तरफ बढ़ने लगते हैं, जिसमें गोकू विस से पूछता है कि वाकई में फ्रीजा इस यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर बन चुका है। जहाँ पे फ्रीजा रिप्लाई करता है हाँ हो सकता है कि फ्रीजा ही हो यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर, और ये भी हो सकता है कि स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर किसी और जगह पे आया हो। या फिर गोकू कहता है कि इस चीज के लिए तो मुझे और भी ज्यादा ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। एंड इसी डायलॉग के साथ Granolah का आर्क खत्म हो जाता है। सो ये थी पूरे Granolah Arc की इंटायर वीडियो। ये काफी ग्रेट स्टोरी थी पूरे ड्रैगन बॉल के लिए एंड इस चीज को कवर करने में मुझे काफी मजा आया। तो अगर आपको और भी चाहिए तो make sure to like, subscribe and share भी कर ही देना। मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो पे। अंटिल सायोनारा।